Hello guys, welcome back to my YouTube channel. नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। गर्मियां बहुत पड़ रही हैं और लू भी बहुत ज्यादा चल रही है। गर्मियों के साथ साथ शादियां भी बहुत ज्यादा पड़ रही हैं। आप इस गर्मी में जब भी बाहर निकल रहे होंगे, कड़ाके की धूप के साथ साथ लू भी बहुत ज्यादा चल रही है। ऐसे में जब भी आप बाहर निकले, अपने फेस को ढक कर निकले। अगर आपके पास सनस्क्रीन है तो वो भी लगा कर निकले और खूब सारा पानी साथ में लेकर निकले। गर्मी है और रहेगी। इस गर्मी के मौसम में शादियां भी बहुत ज्यादा पड़ती हैं। जब अपने रिश्तेदारों की शादियां पड़ती हैं तो जाना भी कंपलसरी होता है, क्योंकि घर की शादी होती है तो जाना जरूर पड़ेगा। इस लू में लंबी ड्राइव करना पॉसिबल नहीं है, फिर भी करनी पड़ेगी क्योंकि घर की शादी है और घर की शादी में अपनी गाड़ी से ना जाए तो बात ही नहीं बनेगी। तो अपनी गाड़ी से जाना बहुत जरूरी है, वो तो जाना ही पड़ेगा। लेकिन हम जब अपनी गाड़ी से जा रहे हैं तो हमें गाड़ी की सुरक्षा करनी है और साथ में अपनी और apnon की भी। जाने से पहले आप कुछ सावधानियां बरत लें। तो वो सावधानियां क्या है मैं आपको बताती हूँ। हमारी कार कई कारणों से ओवरहीट हो जाती है। अगर आपकी कार ओवरहीट मोड पर चली गई तो आपको इसे कंट्रोल करना मुश्किल हो सकता है। आप इसे हल्के में बिल्कुल ना लें। ओवरहीट को कंट्रोल कैसे करें? कार की बैटरी हुड के नीचे होती है और सालों तक चलती रहती है और ज्यादातर लोग बदलते मौसम के हिसाब से इसे चेंज भी नहीं करते हैं। गाड़ी का ओवरहीट होना और उसके बाद ये गर्मी कार की बैटरी को नुकसान पहुंचा सकता है। ऐसी स्थिति से बचने के लिए अपनी गाड़ी की बैटरी की जांच करवा लें कि वह अपनी सही कंडीशन में है या नहीं। आपकी गाड़ी की बैटरी तीन साल से ज्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। अत्यधिक गर्म बैटरी आपके फ्लूडर को भी सुखा सकती है। कार को ठंडा करने के लिए कई फ्लूडर एक साथ काम करते हैं। कार में फ्लूडर लेवल को सही बनाए रखना बहुत जरूरी है ताकि ज्यादा गर्मी होने पर बचा जा सके। अब बात करते हैं गाड़ी के ए सी की। ड्राइविंग करने से पहले गाड़ी का ए सी ठीक ठाक है ये भी आप जांच लें। इस गर्मी में आपकी गाड़ी का ए सी हर समय चालू रहेगा, इसके लिए उसका ठीक होना बहुत जरूरी है। अब बात आती है टायर के प्रेशर की। कार के टायर बहुत ज्यादा गर्मी होने की वजह से रिएक्टिव भी हो सकते हैं। आप इसमें एयर भरते समय इसका उचित एयर प्रेशर बनाकर रखें। इससे होगा क्या कि आप हीटिंग की समस्याओं से बच जाएंगे। अब बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट शीशे की, क्योंकि लगातार जब ड्राइव करते हैं तो ये धुंधला पड़ जाता है, इस पर धूल मिट्टी चढ़ जाती है। इसे भी आप क्लीन रखें। अगर आपकी गाड़ी का शीशा सही रहेगा, साफ रहेगा तो आप सामने वाले पर अच्छे से फोकस कर पाएंगे। अभी तक मैंने आपकी गाड़ी की सुरक्षा की बातें करी और अब बात कर लेते हैं आप लोगों के स्वास्थ्य की, जो कि बहुत जरूरी है। तो जब आप शादी विवाह जैसी लंबी ड्राइव पर जा रहे हैं तो आप अपने साथ इमरजेंसी किट जरूर रखें।
और इस किट में जो मैं सामान बता रही हूँ वो होने बहुत जरूरी है। सबसे पहला तो आप अपने शरीर को हाइड्रेट रखें। इस गर्मी के मौसम में आप अपने शरीर में पानी की कमी बिल्कुल ना होने दें। अगर आप अपने फेस के लिए बहुत ज्यादा केयरफुली हैं तो आप अपने साथ सनस्क्रीन भी रखें। आप अपने शरीर को ठंडा करने के लिए अपने साथ खूब सारा पानी लेकर जाएं। लगातार थोड़ा थोड़ा करके पानी पीते रहें और अपनों को भी पिलाते रहें। इससे क्या होगा कि आपके शरीर में पानी की कमी नहीं हो पाएगी और आपका शरीर ठंडा भी रहेगा। और ज्यादा तेल मसाले वाला खाना बिल्कुल ना खाएं। अगर आपको सफर में कुछ खाना ही है तो आप लस्सी पी सकते हैं, आप गन्ने का रस पी सकते हैं, आप ठंडे वाले फल ले सकते हैं जिनमें बहुत सारा पानी होता है, जैसे तरबूज, खरबूजा, ककड़ी, खीरा, ये सारी चीजें आप खा सकते हैं सफर में। सफर में आपने मसालेदार खाना खाया, हो सकता है आपको प्रॉब्लम भी हो जाए। जब बाहर इतनी ज्यादा गर्मी है तो तेल मसाला अगर शरीर में होगा तो अंदर से भी आपको गर्मी ही लगेगी। इसी की वजह से मैं कह रही हूँ आप लोग ठंडी चीजें ही खाना ताकि आपका सफर अच्छा जाए। सफर में जब आप खाना खाएं तो वहां पर आप सलाद जरूर खाएं और सलाद में आप खीरा, मूली और साथ में थोड़ा नींबू जरूर यूज करें। और आजकल आम भी आने लगे हैं मार्केट में, तो आप सफर में आम का पन्ना भी पी सकते हैं। और जब आप शादी जैसी जगहों पर जा रहे हैं तो दवाइयां जरूर अपने साथ रखें, क्योंकि आप शादी का खाना खाएंगे, शादी के खाने में अक्सर ऐसी चीजें हुआ करती हैं, उल्टी और दस्त जैसी चीजें हो जाया करती हैं। उसके लिए मैं दो चीजें आपको बताती हूँ स्पेशली। दवाइयां तो आप रख ही लीजिएगा, उसके लिए मैं दो चीजें आपको स्पेशली बताती हूँ। पहला पुदीना हरा लिक्विड और दूसरा अमृत धारा। ये दोनों चीजें आपको उल्टी दस्त जैसी चीजों से बचाती हैं। जो मेडिसिन की दुकान है वहां पर पूछेगा तो आपको अमृत धारा मिल जाएगा। थोड़े बताशे ले लें मार्केट से, तो उस बतासे में अगर पुदीना हरा है तो पुदीना हरा की चार बूंद डाल के आप बच्चे को खिला दें या खुद भी खा लें। इस अमृत धारा की दो बूंद आपके भयंकर से भयंकर उल्टी दस्त को शांत कर देती है और आप परेशानी से बच जाते हैं। आप जल्दबाजी में डॉक्टर के पास तो नहीं जा सकते, लेकिन अपने पास रखी हुई दवाई का इस्तेमाल करके आप बहुत कुछ गलत होने से बचा सकते हैं। जब आपको यहाँ से थोड़ा रिलीफ मिल जाए उसके बाद जाकर आप डॉक्टर को दिखा सकते हैं। एक दो पाउच इलेक्ट्रॉल के भी रख लीजिएगा, क्योंकि जब लूज मोशन होते हैं बच्चों को या किसी को, लूज मोशन और उल्टी के समय काफी सारा पानी शरीर से निकल जाता है, उस समय उसमें मदद करता है। आप इसे एक गिलास पानी में आधा पाउच डालकर घोलकर दे देंगे तो ये भी बहुत मदद करता है। तो ये सारी चीजें आप अपने पास रखें और आपका सफर हैप्पी हो, आप खुश रहें, मस्त रहें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट संडे, नेक्स्ट वीडियो के साथ।